थर्ड वर बिए माॉस माउस इसा पईंटिंग डिवाइस ये एक इन्पुट डिवाइस भी है और इसे पईंटिंग डिवाइस भी कहते है इथ हल्प पस तू द्रॉभ पिक्चर्स ये हमें पिक्चर्स द्रॉaci्स करने में हेल्प करता है See, it's a mouse picture This is a left button This is a right button And it's a scroll button It's a wall mouse And it's a optical mouse Okay, let's move on to keyboard Keyboard is a typing device ये भी एक input device है और ये typing device भी है It has 101 or more keys इसमें 101 से अधिक keys है 101 या 101 से अधिक keys है Keys चाबिया नहीं बटन ठीक है These keys are pressed for typing alphabets, numbers and symbols ये की हमें alphabets, numbers और symbol को प्रेस करने में help करता है ये keys हम लोग alphabets, numbers और symbol के लिए प्रेस करते है ठीक है इसमें कौन-कौन से keys होता है Alphabets होता है, numbers होता है और symbols होता है See, you can see here यहाँ पर alphabets keys मिलेगा आप लोगों को A, S, D, F, G ये सब alphabets है और यहाँ पर देखें आप लोग तो आप लोगों को यहाँ पर numbers मिलेंगे 1, 2, 3, 4 ऐसी आप लोगों को यहाँ पर भी numbers मिलेंगे लेकिन numbers के साथ साथ आप लोगों को यहाँ पर कुछ symbols भी मिलेगा ये देखें, percentage का symbol and का symbol, star का symbol bracket का symbol, open and close दोनों ही है, underscore ये सारे symbols भी आप लोगों को यहाँ पर मिलेंगे और कुछ extra buttons भी है और अब हम लोग पढ़ाई करेंगे function of six main keys of a keyboard are followed keys name, pictures key and function काम, सबसे पहले हम लोग पढ़ाई करेंगे enter, enter का की ऐसे दिखता है और ये है, change the line to change the line, ये किसले यूज होता है line change करने के लिए, for example अब भी हम लोग ने यहाँ पर लिखा, फिर अगर हम लोगो इसलिए यूज होता है, got it, next, space bar, space bar जो है, वो सबसे लंब की होता है keyboard में to leave blank space between letters and words अगर हम लोगों को बीच में, words के बीच में, या letters के बीच में, अगर हम लोगों को gap देना होता है तो हम लोग space bar यूज करते है for example, यहाँ पर देखिए, to2 के बाद में एक छोटा सा gap है and then leave लिखा हुआ है यहाँ पर कोई gap नहीं मिल रहा है आप लोगों को फिर यहाँ पर एक gap है, then blank, then gap, then space तो यह जो space हम लोगों को मिला है, यह जो gap मिला है यह space bar काम करते है C से हम लोग, इसी space bar से हम लोग gap देते हैं between the letters and words, even numbers also backspace, backspace कुछ ऐसा दिखता है what is the function of backspace? to erase letters from right to left यह letters को erase करता है हमारे right से left की तरफ ऐसे कुछ erase करता है okay, next, delete delete की कुछ ऐसा दिखता है और इसका function है to erase letters from left to right और यह हमारे letters को ऐसे erase करता है left से right की तरफ okay, shift key shift key look like this to write capital letter at a time एक समय पे एक ही letter लिखनी के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं सिर्फ एक ही letter हो पाएगा तो capital letter लिखनी के लिए हम लोग shift की यूज़ करते हैं shift की कैसे use करते हैं पहले shift की press करते हैं और साथ ही साथ जिस letter को बढ़ा करना है for example, अगर हमको w को बढ़ा करना है capital letter करना है तो हम लोग को shift की दबाकर w की press करना होता है तो वो capital हो जाएगा w capital हो जाएगा अब आप लोग को समझ भी नहीं आ रहा होगा कि हम लोग तो सिर्फ एक ही letter capital कर पारे अगर सारे को capital लिखना है तो बार बार shift की पकरना पड़ेगा नहीं उसके लिए भी हम लोग बताएगे C, caps lock caps lock की कुछ ऐसा दिखता है और इससे to write capital letter continuously हम जो है capital letter को continuously लिख सकते हैं यानि कि अगर हमको चाहिए यह पूड़ा यह सारा जो लिखाव है अगर मैं इसको सारे को capital में चाहती हूँ तो मैं caps lock की on कर दूँगे और उसके बाद यह सारा keys जो है यह सारा letters वो capital में इतना start हो जाएगा और अगर आपको small में चाहिए तो कुछ नहीं करना है caps lock की off कर देना है तो आप पर के सारा letters जो है वो आप जब भी type करेंगे जो भी type करेंगे वो आपका small में लिखाए होगा अगर एक for example यहाँ पर देखिए जैसे कि यह T है यह सिफ capital है बागी सारा आटर टाइम एक ही लेटर को capital letter कर सकते है इसके लिए यूज होता है shift key ओके